लंबा कंटेंट नहीं देख पाते तो कोई बात नहीं, BeYourBest clips पे आप सब डिफरेंट पार्ट्स में बिंज वॉच कर पाओगे।
तो रेटिनॉइड्स के तीन सबसे बड़े फंक्शंस हैं। पहला कि इसमें anti aging and anti wrinkle properties होती हैं, क्योंकि ये कोलेजन प्रमोट करता है, जो आपके स्किन के इलास्टिसिटी वाले फाइबर्स होते हैं, जो आपकी स्किन को स्ट्रॉन्ग करने के, इलास्टिक बनाने के जो फाइबर्स होते हैं, उनको बढ़ावा देता है एंड इसीलिए आपकी एजिंग डिले हो जाती है। एंड इसका प्रूफ भी साइंटिफिक रिसर्च से निकला है, एक रिसर्च पेपर में मेंशन्ड है ये। और जो रिजल्ट्स उस रिसर्च में आए रेटिनॉइड्स के लिए, वो रिजल्ट्स आपको कोई ये जो पत्ते वत्ते फेस पे लगा लेते हैं और फालतू के यूट्यूबर आपको हर चीज के लिए नेचुरल नेचुरल प्रमोट कर रहे होते हैं, उन चीज से कभी वो रिजल्ट आ ही नहीं सकते। और अगर आ सकते हैं तो रिसर्च के साथ दिखाओ, फालतू फंडे नहीं सुनने मुझे।
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
अब रेटिनॉइड का दूसरा फंक्शन है पिगमेंटेशन पे एक्ट करना। अगर आपके फेस पे डार्क पैचेस या स्पॉट्स हैं तो वो बहुत सारे रीजंस की वजह से हो सकते हैं। अब जो बर्थ मार्क है उसका हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन जो एक्सटर्नल रीजन से हुए हैं, फॉर एग्जांपल सन का एक्सपोजर ज्यादा हो गया, इस टाइप के रीजन से जो हुए हैं उन पे जरूर एक्ट करेगा रेटिनॉइड। क्योंकि देखो बेसिकली ये जो dark spots और पैचेस होते हैं ना, ये सब एक पिगमेंट होता है मेलेनिन आपकी स्किन में, उस सब के एक्यूमुलेशन की वजह से होता है। वो बहुत सारा मेलेनिन एक जगह आ जाता है तो वो डार्क बन जाता है। अब रेटिनॉइड क्या करता है, स्किन की लेयर को ऊपर से और नीचे से एक्सफोलिएट करता है, तो इसीलिए वो जो पिगमेंट वाला एरिया है वो कम होता रहता है और उसकी विजिबिलिटी कम होती रहती है। और रेटिनॉइड का तीसरा फंक्शन है आपका फेवरेट, पिंपल्स को कंट्रोल करेगा। यार हमारी स्किन ना एक ऑयल प्रोड्यूस करती है सीबम नाम का, जो कि अगर किसी भी फैक्टर की वजह से, जैसे कि हार्मोनल चेंजेस या फिर गंदा खाना या फिर कुछ भी एक्सटर्नल फैक्टर की वजह से अगर वो बढ़ जाता है ना, बहुत ज्यादा ऑयल बनना शुरू हो जाता है, तो आपको होते हैं black head, white head and obviously acne और पिंपल। अब रेटिनॉइड क्या करता है, रेटिनॉइड रिड्यूस कर देता है सीबम की प्रोडक्शन, तो जाहिर सी बात है कि acne कम हो जाते हैं। और रेटिनॉइड के बारे में एक और बहुत बढ़िया चीज है कि ये टेक्निकली कैंसर नहीं कॉज कर सकता, क्योंकि ये तो खुद स्किन के सेल मार के नए सेल लाने को प्रमोट कर रहा है, और कैंसर तो होता है कि सेल्स मल्टीप्लाई होते रहते हैं बहुत ज्यादा, तो इसको तो एंटी कैंसर इफेक्ट ही बनाना टेक्निकली।
तो subscribe to be your best clips and be your best main channel.